Hello everyone, welcome to Boson Meditech and I am Rabinder Pathak. Guys, आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगा MBBS study in Russia, आप अपने लिए एक अच्छी यूनिवर्सिटी कैसे सर्च कर सकते हैं। क्योंकि जब भी आप MBBS study Russia से करने की सोचते हैं, किसी भी यूनिवर्सिटी को सिलेक्ट करते हैं, तो उससे पहले आप उस यूनिवर्सिटी के बारे में सब कुछ जानना चाहते हैं। वहाँ एडवांटेज क्या है, डिसएडवांटेज क्या है, क्या प्रोज एंड कॉन्स है। और ऐसा इसलिए जानना चाहते हैं सो that आप जब वहाँ पहुँचे, यूनिवर्सिटी सिलेक्ट कर लें, तो आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम ना हो। लेकिन ऐसा हमेशा नहीं होता है, because आप अलग-अलग सोर्सेज से इंफॉर्मेशन गेन करते हैं, लाइक सोशल मीडिया, यूट्यूब, हमारे जैसे कंसल्टेंसी या वहाँ पढ़ रहे हैं स्टूडेंट्स। ये वो सोर्सेस हैं जहाँ से आप इंफॉर्मेशन गेन करते हैं एक यूनिवर्सिटी को लेके, और फिर आप डिसीजन लेते हैं कि यूनिवर्सिटी आपके अकॉर्डिंग अच्छी है या नहीं है, आपके बजट में है या नहीं है। और आपकी एक्सपेक्टेशन हमेशा हो, ये होती है कि आपको इन्फॉर्मेशन सही मिले ताकि आप सही डिसीजन ले और आपको किसी तरह की कोई प्रॉब्लम नहीं हो। लेकिन ऐसा हमेशा होता है तो ऐसा हमेशा नहीं होता है। क्यों नहीं होता है? इसलिए नहीं होता गाइस कि सबसे पहले आप एक चीज़ समझिए, जिस भी यूनिवर्सिटी को आप सर्च कर रहे हैं, आप जिससे पूछ रहे हैं वो उस यूनिवर्सिटी को अच्छी यूनिवर्सिटी, बेस्ट यूनिवर्सिटी बताता है, जो कि हमेशा नहीं होता है। हमेशा बेस्ट क्यों बताया जाता है? Because आप ऐसे समझिए कि प्रोडक्ट है, प्रोडक्ट के हमेशा आपको एडवांटेज, अच्छी अच्छी बातें बताई जाएगी, तभी आप उस प्रोडक्ट को बाई करेंगे और तभी उनका प्रॉफिट होगा सेल्समैन का। तो ये चीज़ें अप्लाई यहाँ पे भी होती है। एक अच्छी यूनिवर्सिटी आप सर्च करने के लिए जो जो चीज़ें पूछते हैं वो सारी चीज़ें आपको बताई जाती है। हाँ, यहाँ ये फैसिलिटी है, ये चीज़ें हैं, ये चीज़ें हैं, लेकिन जो बताने वाला है उसको पता है कि आपको एक्चुअल में क्या जानना है, और जो जानना है वो आपको नहीं बताया जाता। अगर वो बताया जाएगा तो हो सकता है आप उस यूनिवर्सिटी को सिलेक्ट करने का आइडिया ड्रॉप कर दें। अब आप आइडिया ड्रॉप करेंगे तो उनका नुकसान होगा। अब नुकसान कौन करना चाहता है, आपको ये चीज़ समझना है यूनिवर्सिटी सिलेक्शन से पहले। तो आपने खुद से कैसे कंपेयर करना है किसी यूनिवर्सिटी को, किस किस पैरामीटर पे कंपेयर करना है, ये चीज़ें मैं आज आपको एक्सप्लेन करूंगा ताकि आप अच्छे से डिसीजन ले सके। एक यूनिवर्सिटी आपको, जिस यूनिवर्सिटी को आप चाहते हैं आपके लिए अच्छी हो और आपके बजट में हो, किस पैरामीटर पे आपने कंपेयर करना है। Because we at Boson Meditech, मेरा हमेशा मोटिव होता है कि जब आप यूनिवर्सिटी सिलेक्ट कर रहे हैं तो सारी चीज़ें आपको पता होना चाहिए, वहाँ का एडवांटेज, डिसएडवांटेज, एक्चुअल बजट कितना है, क्या-क्या प्रॉब्लम्स वहाँ आ सकती हैं, सारी चीज़ें, ताकि आप अपने लिए सही डिसीजन ले सके। क्योंकि हर यूनिवर्सिटी में कुछ ना कुछ प्रॉब्लम्स तो होती हैं, ये सच है। कहीं कम होती है, कहीं ज़्यादा होती है और कहीं बहुत ज़्यादा होती है। जहाँ बहुत ज़्यादा होती है उसको आप बिल्कुल साइड रख दीजिए, जहाँ कम है या बहुत कम है वहाँ पे हर स्टूडेंट्स के लिए जो बहुत कम है वो प्रॉब्लम्स मैटर नहीं करती है, क्योंकि कई प्रॉब्लम्स ऐसी भी होती हैं जो स्टूडेंट टू स्टूडेंट भी मैटर करती है। ये चीज़ें भी समझना है। तो इसलिए मेरा हमेशा मोटिव होता है कि जब हमें कॉल करते हैं, आप हमें चूज़ करते हैं, तो हमारे पॉइंट ऑफ व्यू से, आपके पॉइंट ऑफ व्यू से जो भी चीज़ें वहाँ advantage, disadvantage, pros and cons से आपको सब चीज़ पता होना चाहिए, तब आप डिसीजन ले।
ताकि हमारी सर्विसेज तो हम आपको हंड्रेड परसेंट दे रहे हैं, जो जो चीज़ें हम प्रॉमिस कर रहे हैं वो डिलीवर करेंगे, आपका फ़ोन उठाएंगे, सारी चीज़ें होंगी, लेकिन यूनिवर्सिटी भी तो अच्छी होनी चाहिए। हमारी तरफ से हमने सर्विस दे दी, अब यूनिवर्सिटी की तरफ से प्रॉब्लम्स हैं और मैंने आपको स्टार्टिंग में नहीं बताया, वो प्रॉब्लम्स वहाँ जाने के बाद रहेंगी तो उस प्रॉब्लम का कोई सॉल्यूशन नहीं होगा। और यही कारण है कि बहुत सारे लोग ऐसे हैं, कंसल्टेंसीज ऐसे हैं, या यूट्यूबर हिडन एजेंट जिन्हें मैं बोलता हूँ, स्टूडेंट जो वहाँ पढ़ रहे हैं, वो आपको उस यूनिवर्सिटी के बारे में जो डिसएडवांटेज है, जो वहाँ पे दिक्कतें हैं वो नहीं बताते हैं। और बाद में जब आप जाते हैं और आपको पता लगता है, आप उनको फ़ोन करते हैं और आपका वो फ़ोन भी नहीं उठाते। ये बहुत बड़ा कारण है कि स्टार्टिंग में आप लोगों से इतना झूठ बोला जाता है कि बाद में आपको कैसे फेस करेंगे, ये चीज़ें आपने समझना है। सेकंड, आप लोग कई यूनिवर्सिटी को देखते हैं कि इसका एमसीआई पासिंग परसेंटेज काफ़ी अच्छा है, ये यूनिवर्सिटी चूज़ करना चाहिए, वो यूनिवर्सिटी चूज़ करना चाहिए। एक पैरामीटर आप लोग ये भी रखते हैं, एमसीआई एग्जाम, जो एमसीआई का रिजल्ट है उस पैरामीटर पे आप यूनिवर्सिटी टू यूनिवर्सिटी कंपेयर करते हैं कि ये यूनिवर्सिटी अच्छी होगी, जो कि ऐसा हमेशा नहीं होता है। ऐसा क्यों नहीं होता ये भी आपको समझना पड़ेगा, because जब आप रशिया जा रहे हैं, आप एमसीआई का रिजल्ट देखेंगे तो किसी भी यूनिवर्सिटी का ऐसा नहीं है कि साठ सत्तर अस्सी परसेंट हो, सौ परसेंट तो बहुत दूर की बात है, सिक्सटी सेवेंटी परसेंट भी नहीं होता है। अगर वहाँ पे ट्वेंटी परसेंट, थर्टी परसेंट या फोर्टी परसेंट बच्चे फर्स्ट अटैम्प्ट में एमसीआई एग्जाम को क्लियर कर रहे हैं, पास हो रहे हैं, और वहाँ पे हंड्रेड परसेंट मतलब हंड्रेड स्टूडेंट है जिसमें सिर्फ चालीस बच्चे पास हो रहे हैं, तो यहाँ आप क्या बोलेंगे, यूनिवर्सिटी की प्रॉब्लम है या बच्चों की प्रॉब्लम है? ये बच्चों की प्रॉब्लम है, क्योंकि यूनिवर्सिटी तो सभी बच्चों को सेम सिलेबस पढ़ा रही है, सेम फैसिलिटी प्रोवाइड कर रही है, पर बच्चे सारे पास नहीं हो रहे हैं। तो यहाँ आपको समझना पड़ेगा कि बच्चों की गलती है। क्यों? क्योंकि बच्चे ये जाते हैं, हार्ड वर्क नहीं करते हैं, सेल्फ स्टडी नहीं करते हैं, यूट्यूबर्स बन जाते हैं, एजेंट बन जाते हैं, मनी माइंडेड होते हैं कुछ बच्चे। जो चीज़ें मैंने आपको मेरे प्रीवियस वीडियोस में देखेंगे तो मैंने काफ़ी चीज़ें एक्सप्लेन की हुई है इन पे। तो जब डिस्ट्रैक्ट होंगे बच्चे, पढ़ेंगे नहीं, तो डेफिनेटली वो एमसीआई एग्जाम कैसे क्लियर करेंगे, ये चीज़ आपको समझना है। अगर आप ये चीज़ समझते हैं तो डेफिनेटली आप या आपके बच्चे बहुत अच्छा करेंगे, क्योंकि MBBS स्टडी अब्रॉड हमेशा सेकेंड ऑप्शन होता है। फर्स्ट ऑप्शन हमारे लिए हमेशा इंडिया रहती है, इंडिया की गवर्नमेंट कॉलेज या प्राइवेट वो अच्छी कॉलेज जिसका हम बजट अफोर्ड कर सके, हम हमेशा ये सोचते हैं। जब इंडिया में हमें प्राइवेट कॉलेज affordable budget में नहीं मिलती है, गवर्नमेंट सीट हमें नहीं मिल पा रही है, फिर हम अब्रॉड की तरफ जा रहे हैं, हम पहले ही कॉम्प्रोमाइज़ कर रहे हैं, हम अब्रॉड जा रहे हैं जहां इंडिया जैसी, जो इंडिया के अच्छे कॉलेजेस है या गवर्नमेंट कॉलेजेस है, उनके जितनी अकेडमिक्स आपको नहीं मिलने वाले हैं। जब अकेडमिक्स इतने अच्छे नहीं मिलने वाले हैं, पर हार्डवर्क तो आपको करना पड़ेगा, आपको पढ़ना पड़ेगा, क्योंकि बाकी चीज़ें तो यूनिवर्सिटी से आपको मिल जाती है, लाइक अच्छा इंफ्रास्ट्रक्चर हो गया, इक्विपमेंट हो गए, लाइब्रेरी हो गई, हॉस्पिटल्स हो गए, हॉस्टल्स हो गए, ये सारी चीज़ें तो आपको मिल रही है। लेकिन क्या नहीं मिल रहा आपको? अकेडमिक्स नहीं मिल रही है इंडिया जैसी। तो वहाँ पे जो चीज़ें मिल रही है वहाँ आप उसको गेन कीजिए और फिर आप अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए। अलग अलग सोर्सेस हैं, सोशल मीडिया है, यूट्यूब्स हैं, या फिर ऐप है, प्रेप लीडर है, आपका अनअकैडमी है, मेरो है, इन सारे सोशल मीडिया ऐप जो अकेडमिक्स ऐप है, इनसे आप नॉलेज गेन कीजिए, इनका सब्सक्रिप्शन लीजिए, इनसे पढ़िए और आप डेफिनेटली अच्छा करेंगे। और इन सब चीज़ को करने के लिए क्या है, आप में मोटिवेशन होना चाहिए, डेडिकेशन होना चाहिए, आप हार्ड वर्कर होना चाहिए। तो ये चीज़ों को आप ध्यान में रखें। अब मैं आपको बताता हूँ कि देखिए ये चीज़ें तो आप ध्यान में रखेंगे, अपना हंड्रेड परसेंट देंगे। अब यूनिवर्सिटी से भी आपको जो चीज़ें चाहिए वो बहुत मैटर करता है। क्यों? क्योंकि यूनिवर्सिटी भी अगर आप जा रहे हैं रशिया में तो सारी ऐसी नहीं है जहाँ पे ये चीज़ें अच्छी अच्छी चीज़ें आपको मिले ताकि आपकी स्टडी जर्नी हैसल फ्री हो, आप अच्छे से रह सके। अब स्टडी जर्नी अगर आपको अच्छी रखनी है, हैसल फ्री रहना है वहाँ पे, क्योंकि छः साल छोटा मोटा टाइम नहीं है, बहुत बड़ा टाइम है जहाँ आपका टाइम और पैसा दोनों जा रहा है। हमेशा आप बैक ऑफ द माइंड ये सोचते रहिए कि आपने अपना टाइम दिया हुआ है, आप अपना पैसा दे रहे हैं, आपका ड्रीम है, आपके पेरेंट्स का ड्रीम है, और ये चीज़ें सोच के आप हमेशा अपना हंड्रेड परसेंट दीजिए और हार्ड वर्क कीजिए। अब यूनिवर्सिटी सिलेक्शन की जब बात आती है तो सबसे पहले आप देखिए कि यूनिवर्सिटी गवर्नमेंट हो, पुरानी हो, इंफ्रास्ट्रक्चर अच्छा हो, लाइब्रेरी हो, हाईटेक क्लासरूम हो और स्टूडेंट टीचर रेशियो वहाँ पे अच्छा होना चाहिए। उसके अलावा एनएमसी क्राइटेरिया को मीट कर रही है वो यूनिवर्सिटी या नहीं कर रही है, ये चीज़ें देखिए। ये यूनिवर्सिटी की तरफ से आपको मिल गया, वहाँ के डिपार्टमेंट देखिए, एनाटॉमी डिपार्टमेंट देखिए, बाकी डिपार्टमेंट देखिए जहाँ से चीज़ें आपको चाहिए, बिकॉज आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया, जो चीज़ें वहाँ नहीं मिल, मिल रही है as compare to India like academic या यहाँ का क्लिनिकल, वो चीज़ें आप अलग अलग सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म से या खुद से मेहनत करके गेन कर रहे हैं। लेकिन यूनिवर्सिटी से चाहिए वहाँ कि आपका सिलेबस अच्छे से कंप्लीट हो, वहाँ के फैकल्टी अच्छे इंग्लिश बोलने वाले हो ताकि आपके डाउट क्लियर हो, ये सारी चीज़ें आप यूनिवर्सिटी से देखिए। यूनिवर्सिटी देख लिया, आपने अपना हंड्रेड परसेंट दिया। अब आप देखिए हॉस्टल फैसिलिटी। हॉस्टल फैसिलिटी मैं अलग से इसलिए बोल रहा हूँ बिकॉज हॉस्टल फैसिलिटी बहुत मैटर करता है। हॉस्टल फैसिलिटी ऐसी फैसिलिटी है जहाँ आप सबसे ज़्यादा रहते हैं, यूनिवर्सिटी और हॉस्टल दोनों जगह आपका स्टडी है, है बिकॉज आप यूनिवर्सिटी के बाद हॉस्टल ऐसी जगह है जहाँ पे आपकी स्टडी होगी। अब हॉस्टल अगर अच्छा नहीं है, वहाँ पे आप प्रॉब्लम छोटी छोटी दिक्कतें फेस कर रहे हैं, तो आप उन दिक्कतों में ही उलझ के रह जाएंगे, फिर आपकी स्टडी हैम्पर होगी होगी। तो ये चीज़ें देखना है, हॉस्टल नज़दीक हो, वॉकिंग डिस्टेंस पे हो, ज़्यादा दूर ना हो, अगर मैक्सिमम हो तो दो चार पाँच किलोमीटर का डिस्टेंस हो जहां आप ट्रैवल ईजिली कर सके। बिकॉज रशिया में क्या है, स्नोफॉल बहुत ज़्यादा होता है, कोल्ड कंट्री है, विंटर्स में जब स्नोफॉल इतना ज़्यादा होगा तो आने जाने में भी आपको प्रॉब्लम होगी। तो चार पाँच किलोमीटर के अंदर अगर आपका हॉस्टल है या कैंपस में या कैंपस के बात है, तो ये चीज़ें आपके फेवर में होगी। हॉस्टल में देखिए ओवर क्राउड ना हो, सेल्फ कुकिंग करनी है तो वहाँ आपको किचन फैसिलिटी प्रोवाइड की गई हो, क्योंकि यूनिवर्सिटी के बाद हॉस्टल मैटर करता है। और ऐसी कई यूनिवर्सिटीज़ हैं रशिया की जहां यूनिवर्सिटी बहुत अच्छी है, सारी चीज़ें, लेकिन हॉस्टल इतने अच्छे नहीं हैं और बच्चे अपार्टमेंट या फ्लैट में मूव होते हैं। अब हॉस्टल के बाद अगर आप अपार्टमेंट या फ्लैट में मूव होते हैं और आपका बजट इतना ज़्यादा नहीं है तो आपका पाँच से छः लाख तो सिर्फ अकोमोडेशन का बढ़ जाएगा। क्यों? क्योंकि आप हॉस्टल के चार्जेस मैक्सिमम रशिया में चालीस हज़ार पचास हज़ार रूबल्स है मैक्सिमम, मिनिमम बारह हज़ार से पंद्रह हज़ार रूबल्स है और मैक्सिमम पचास हज़ार रूबल्स आप पे करते हैं गवर्नमेंट हॉस्टल्स का।
या फिर कोई प्राइवेट हॉस्टल है तो उसका। लेकिन अगर आप अपार्टमेंट या फ्लैट में जाते हैं तो मंथली आपका 400-500 डॉलर जाता है। आप तीन बच्चे रहते हैं या चार बच्चे रहते हैं तो एक बच्चे के शेयरिंग आप लगा लीजिए 150 डॉलर आया, तो ये आपका ट्वेल्थ मंथ का 1800 डॉलर हो जाएगा। अप्रोक्स आप ये लगा लीजिए एक लाख चालीस पचास हज़ार रुपये आप दे रहे हैं। जहां आपका पचास हज़ार में काम चल रहा है हॉस्टल में, वहां आप एक लाख हर साल ज़्यादा देंगे तो छः साल में छः लाख आपका बढ़ गया। फर्स्ट ईयर में मस्ट है हॉस्टल में रहे, आपको हॉस्टल मिल जाता है, आप प्रॉब्लम फेस करते हैं लेकिन हॉस्टल में रहते हैं, लेकिन बाकी के पाँच साल मिनिमम आप फाइव लाख तो एक्स्ट्रा देंगे, तो ये पाँच लाख सीधा आपके बजट को इफेक्ट करेगा। तो इसलिए अगर आप जहां देख रहे हैं कि यूनिवर्सिटी affordable budget की है, ट्यूशन फी कम है, बाकी चार्जेस कम है, लेकिन हॉस्टल अच्छा नहीं है, तो आप हमेशा कोशिश करें कि ऐसी जगह जाए जहां दो चार लाख आपको एक्स्ट्रा भी देना पड़ रहा है लेकिन हॉस्टल फैसिलिटी आपको अच्छी मिल रही हो। तो ये वो पैरामीटर है जिस पे आप यूनिवर्सिटी को कंपेयर कीजिए। इसके अलावा अब देखिए यूनिवर्सिटी किस सिटी में लोकेटेड है, सिटी की कनेक्टिविटी देखिए, because कई बार पेरेंट्स जब हमारी बात होती है तो आप देखते हैं, हम देखते हैं कि आप हमसे जानना चाहते हैं सर मॉस्को के पास कौन सी यूनिवर्सिटी है। मॉस्को कैपिटल सिटी है, आप समझिए मॉस्को में यूनिवर्सिटी तो नहीं है लोकेटेड। अगर मॉस्को के डेढ़ सौ, दो सौ, पाँच सौ, सात सौ किलोमीटर के डिस्टेंस में कोई यूनिवर्सिटी लोकेटेड है तो उस यूनिवर्सिटी की जिस सिटी में वो यूनिवर्सिटी लोकेटेड है वो सिटी मैटर करती है। मॉस्को कैपिटल है, कैपिटल में आप नहीं रह रहे हैं, लेकिन जिस सिटी में रह रहे हैं उस सिटी की कनेक्टिविटी आपने देखना है कि सिटी की पॉपुलेशन कैसी है। अगर आपको लेट नाइट कभी ट्रैवल करना है, फ्लाइट लेना है, इंडिया से आप जा रहे हैं, लेट नाइट आपकी फ्लाइट लैंड हो रही है, तो आपको ईजिली ट्रांसपोर्टेशन वहाँ मिल जाए, सेफ्टी सिक्योरिटी आपकी पूरी हो, तो ये चीज़ें ज़रूर देखें। इसके अलावा अगर आप मॉस्को में के आसपास नियर बाय या नियर स्टेट में कोई यूनिवर्सिटी सिलेक्ट नहीं कर रहे हैं, आप कहीं और, क्योंकि Russia बहुत बड़ी कंट्री है, Russia में अप्रॉक्स 11 या 12 टाइम जोन है, आप ये समझ लीजिए। अब Russia जब बहुत बड़ी है तो आप अदर स्टेट में कहीं मान लीजिए मॉस्को से 2000, 3000, 4000 किलोमीटर के डिस्टेंस पे यूनिवर्सिटी सर्च कर रहे हैं, तो वहाँ ये ज़रूर देखिए कि इंटरनेशनल एयरपोर्ट है या नहीं है। ये बहुत मैटर करता है। क्यों? क्योंकि जब इंटरनेशनल एयरपोर्ट नहीं होता है, अगर आप साल में एक या दो बार भी इंडिया आते जाते हैं तो आप हमेशा ये चाहते हैं कि आप मैक्सिमम वेट लेके जाएं, खाने पीने की चीज़ें या आप अपने ज़रूरतें के सामान मैक्सिमम लेके जाएं। अब मैक्सिमम सामान की जब बारी आती है तो इंटरनेशनल फ्लाइट्स आपको जो वेट अलाउ करता है 23 K G plus seven K G means तीस के जी ले जा सकते हैं, चालीस के जी ले जा सकते हैं, या twenty three, twenty three plus seven plus five, fifty six K G तक आप ले जा सकते हैं। लेकिन अगर इंटरनेशनल एयरपोर्ट नहीं है आपके यूनिवर्सिटी के आसपास दो तीन सौ किलोमीटर के डिस्टेंस पे, तो फिर आपको क्या है, इंटरनेशनल एयरपोर्ट नहीं है तो आपको जिस भी इंटरनेशनल एयरपोर्ट पे लैंड होते हैं वहाँ से फिर कनेक्टिंग फ्लाइट लेनी होती है। जब कनेक्टिंग फ्लाइट लेते हैं वो इतना ज़्यादा वेट अलाउ नहीं करता, दस पंद्रह किलो मैक्सिमम बीस किलो वेट अलाउ करेगा, तो फिर आप बाकी वेट कैसे ले जाएंगे।
ये चीज़ें हैं। इसके अलावा भी कई चीज़ें, टेक्निकल चीज़ें होती हैं जो रियल टाइम पे आपको पता लगती हैं। तो बहुत सारे पैरामीटर्स होते हैं जिस पे आपने यूनिवर्सिटी सिलेक्शन से पहले यूनिवर्सिटी को कंपेयर करना है, तब जाके अपने लिए एक आप अच्छी यूनिवर्सिटी सिलेक्ट कर सकते हैं। और जब अच्छी यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करेंगे तब भी आप वहाँ जाएंगे तो छोटी मोटी इनिशियल प्रॉब्लम्स तो स्टार्टिंग में आपको रहती ही रहती है, जो कि स्टूडेंट टू स्टूडेंट मैटर करता है। तो गाइस मैं हमेशा यही कोशिश करता हूँ कि आपको बिल्कुल transparency के साथ सारी चीज़ें बताई जाए। हमेशा ये ध्यान रखिए कि यूनिवर्सिटी के आसपास 500-700 किलोमीटर के डिस्टेंस पे इंटरनेशनल एयरपोर्ट हो, ताकि आपकी ट्रैवलिंग ईजी रहे हमेशा। और सिटी को ज़रूर देखिए, ये मत देखिए कि कैपिटल सिटी के पास सिटी है तो बहुत अच्छी होगी, नहीं, कैपिटल सिटी के पास है बहुत अच्छी बात है, लेकिन जो सिटी है उस अपने आप में वो सिटी कैसी है ये देखना बहुत ज़रूरी हो जाता है, क्योंकि आपने छः साल कैपिटल सिटी में नहीं रहना है, उस सिटी में रहना है जहाँ यूनिवर्सिटी लोकेटेड है। तो ये वो कुछ पैरामीटर थे जिस पे आपने यूनिवर्सिटी को कंपेयर करना है। बाकी और भी बहुत सारी चीज़ें होती हैं, आप मुझे डायरेक्ट कॉल करके पूछ सकते हैं। मैं ऐसे ही इंफॉर्मेटिव वीडियो आपके लिए लाता रहूँगा आगे, सो that आपको आसानी हो, ईजी से आपको यूनिवर्सिटी आपके लिए काफ़ी ईजिली हो जाए यूनिवर्सिटी सिलेक्ट करना। और आप चाहते हैं कि हर यूनिवर्सिटी, जिस भी यूनिवर्सिटी में आप एडमिशन लेना चाहते हैं उसके बारे में बिल्कुल transparency के साथ क्रिस्टल क्लियर आपको चीज़ें पता हो, तो आप Boson Meditech हमें चूज़ कर सकते हैं एडमिशन के लिए। अब आगे जो आने वाले वीडियोस हैं मेरे, उसमें मैं हर यूनिवर्सिटी के बारे में आपको बताऊंगा, एक एक यूनिवर्सिटी के वीडियो लेके आऊंगा कि किस यूनिवर्सिटी, जो मैंने पैरामीटर आपको बताया कंपेयर करने के लिए यूनिवर्सिटी, इस पैरामीटर पे कौन-कौन सी यूनिवर्सिटी फिट बैठती है, यूनिवर्सिटी का बजट क्या है, यूनिवर्सिटी का overall review, all about it universities videos मैं लेके आने वाला हूं। आप चैनल को सब्सक्राइब कर लें, और अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करते हैं तो आपके लिए इजी हो जाएगा उन वीडियोस को देखना, उन वीडियोस के थ्रू यूनिवर्सिटी सिलेक्शन। और आप चाहते हैं reasonable processing fee, one time charge और transparency के साथ आपका एडमिशन प्रोसेस कंप्लीट हो, एडमिशन के लिए आप मुझे डायरेक्ट कॉल कर सकते हैं और चैनल को सब्सक्राइब कर लें। और अगर आप, मेरा ऑफिस Boson Meditech का, हमारा ऑफिस Delhi लोकेटेड है, अगर आप Delhi में नहीं हैं, आप Delhi से बाहर और सिटी में हैं India से, तो आप ऑनलाइन एडमिशन प्रोसेस के लिए हमें चूज़ कर सकते हैं। हैसल फ्री एडमिशन प्रोसेस आपका कंप्लीट होता है। और कैसे ऑनलाइन प्रोसेस स्टार्ट करना है, कैसे कंप्लीट करना है, उसके लिए आप हमें कॉल करें, हम स्टेप बाय स्टेप आपको guide करते हैं, सो that आपकी जो एडमिशन प्रोसेस है वो ईजिली कंप्लीट हो जाए। तो ये वो बातें थी गाइस जो मैंने आज आपको बताया, यूनिवर्सिटी सिलेक्शन कैसे करना है आपने और किन किन बातों का ध्यान में रखना है। I hope ये वीडियो आप लोगों के लिए इन्फॉर्मेटिव हो। वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। Thank you for watching.